घरेलू कीमतें नियंत्रित करने के लिए केंद्र सरकार कई दालों के आयात शुल्क को माफ कर चुकी है। अब ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है कि केंद्र खाद्यान्न के आयात पर लगने वाला 40 फीसदी शुल्क भी हटा देगी। हालांकि आयात शुल्क हटाने की मांग गेहूं प्रोसेसिंग इंडस्ट्री या आटा बनाने वाली मिलों ने की है। कहा गया है कि आटा की बाजार में बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने और उनकी लागत निकालने के लिए सरकार को यह फैसला लेना चाहिए। गेहूं की वैश्विक कीमतों में 15 फीसदी की बढ़ोतरी दर्ज की गई है, जबकि घरेलू बाजार में आटा का दाम चार फीसदी उछल गया है। गेहूं की सरकारी खरीद लक्ष्य से पीछे चल रही है, क्योंकि केंद्र ने इस साल के लिए तीन सौ बहत्तर लाख मीट्रिक टन गेहूं खरीदने का लक्ष्य रखा है और अब तक दो सौ इकसठ लाख मीट्रिक टन ही खरीद हो सकी है। इसके अलावा वित्तीय वर्ष 2023 से 24 का कैरी फॉरवर्ड स्टॉक 16 साल के सबसे निचले स्तर पर दर्ज किया गया है। ऐसे में गेहूं प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ने आटा की कीमतों में उछाल की आशंका जताई है। घरेलू बाजार में गेहूं की महंगी होती कीमतों को देखते हुए गेहूं प्रोसेसिंग इंडस्ट्री या आटा बनाने वाली मिलों ने खाद्यान्न पर लगने वाले 40 फीसदी आयात शुल्क को हटाने की मांग की है। इससे स्थानीय बाजार में आपूर्ति में सुधार हो सकेगा। रिपोर्ट के अनुसार roller flour millers association India ने कहा कि 1 अप्रैल को गेहूं का स्टॉक 16 साल में अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया था। अगर हमारे पास केंद्रीय पूल में पर्याप्त स्टॉक है तो इससे हमें गेहूं की कीमतों में अस्थिरता को कम करने में मदद मिलेगी। एसोसिएशन के प्रतिनिधियों ने सोमवार को केंद्र सरकार के अधिकारियों से मुलाकात कर आयात शुल्क हटाने का अनुरोध किया। अगर हम 40 फीसदी आयात शुल्क हटा दें तो दक्षिण भारत की कुछ मिलों के लिए गेहूं आयात करना संभव हो जाएगा। इससे बाजार में आटा की कीमतें को नीचे लाने में मदद मिलेगी। बताया गया कि पिछले 10 दिनों में अंतर्राष्ट्रीय गेहूं की कीमतों में 15 फीसदी से अधिक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पश्चिम बंगाल के मिलर्स के अनुसार पिछले एक पखवाड़े के दौरान घरेलू बाजार में गेहूं की कीमतों में चार फीसदी का इजाफा हुआ है। Bureau report, Market Times TV.